दोस्तो एक्सल में जब हमें मार्क शीट पर प्रैक्टिस करना होता है तो हम क्या करते हैं कि सारे सब्जेक्ट के लिए अलग अलग number टाइप करते हैं जो कि बहुत time लग जाता है दोस्तो इसका एक shortcut है सबसे पहले सारे sel को select करेंगे जहां तक हमें number चाहिए उसके बाद formula लगाएंगे एक equal to ranked between का ठीक है उसका bracket open करेंगे अब bottom number में जितना number हमको चाहिए वो डाल देंगे और top number में जितना हमें चाहिए हम यहा 95 लेलते हैं bracket close करेंगे और keyboard से control enter press करेंगे तो सारे पर automatic number fill हो जाएगा अब इस number में हम अगर कोई changing करते हैं तो सारा number change हो जाएगा इसको fix करने के लिए सारे number को select करेंगे उसके बाद control C से copy करेंगे इसके बाद right किलिक करेंगे और paste special पर आके paste as a value कर देंगे तो अब यह सारा fix हो गया अब इसको total करने के लिए keyboard से alt और equal to press करेंगे सारा total हो जाएगा और इसको drag कर देंगे तो सारे में total आ दोस्तो इसी तरह का वीडियोज देखने के लिए प्लीज हमारी चैनल को subscribe कीजिए और bell icon को जरूर प्रेस कीजिए